आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि एमआई या फिर रेडमी के फ़ोन में Hotspot Ka Password Kaise Pata Kare, यानी कि Hotspot Ka Password कैसे देखें। तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो आपको इसके लिए अपने फ़ोन में सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन करना है। फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा और एक ऑप्शन आपको मिलेगा यहाँ पर पोर्टेबल हॉटस्पॉट। अगर आपको यहाँ पर नहीं मिलता है तो कनेक्शन एंड शेयरिंग का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करके आपको मिल जाएगा पोर्टेबल हॉटस्पॉट का ऑप्शन। तो आप यहाँ पर देख लीजिए, नहीं तो आपको बाहर की तरफ ही शो हो जाएगा। तो पोर्टेबल हॉटस्पॉट पर क्लिक करके आपके सामने आएगा इसे ऑन करने का ऑप्शन, यहाँ से आप इसे ऑन कर सकते हैं। तो जैसे कि हमने ऑन कर रखा है, और एक ऑप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको मिलेगा पासवर्ड देखने के लिए सेटअप पोर्टेबल हॉटस्पॉट, इस पर क्लिक करिए। अगर आपको ये पेज नहीं मिलता है तो आप नोटिफिकेशन पैनल को इस टाइप से ओपन करके यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा हॉटस्पॉट, इस पर क्लिक करके रखिए और क्लिक करके रखेंगे तो आपके सामने आ जाएगा ये वाला पेज। सेटअप पर क्लिक करके फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा आपको एस एस I D, यानी कि आपका नेटवर्क नेम, इस नाम से आपका हॉटस्पॉट अदर फोन में शो होगा। और सेकंड ऑप्शन आप देख सकते हैं पासवर्ड, यहाँ पर आपको मिलेगा एक आई का आइकन, इस पर क्लिक करिए और पासवर्ड आपको शो हो जाएगा। अगर आप इसे चेंज करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके कट कर दीजिए और पासवर्ड चेंज करने के बाद ऊपर राइट ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए और पासवर्ड चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने रेडमी या फिर एमआई के फ़ोन में Hotspot Ka Password पता कर सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।